नमस्कार दोस्तों, AMT Classes की इस वीडियो में स्वागत है। आज की वीडियो हमारी व्याकरण सीरीज़ की वीडियो है। आज जिस टॉपिक को हम क्लियर करने जा रहे हैं वो है समरूपी भिन्नार्थक शब्द। समरूपी का मतलब क्या है? सम का मतलब समान, रूपी का मतलब रूप, रूप में वो एक समान से होते हैं। भिन्नार्थक, भिन्नार्थक का मतलब क्या होता है? लेकिन उनके अर्थ जो है वो भिन्न होते हैं, भिन्न अर्थ के होते हैं। समरूपी भिन्नार्थक शब्द जैसे कि कैसे शब्द, जैसे हो गया असमान या आसमान। असमान का मतलब होता है जो समान ना हो, एक जैसा ना हो। और आसमान का मतलब क्या होता है? आसमान का मतलब ऊपर आसमान, ठीक है। तो ये दोनों दिखने में, रूप में एक जैसे लगते हैं, असमान आसमान, लेकिन ये भिन्न होते हैं। ऐसे ही बहुत सारे शब्द हैं जैसे कि समान और सामान। तो इस तरह के शब्दों में बच्चों को बहुत दिक्कत होती है। तो आज की इस वीडियो में 30 से 35 शब्द, इसी तरह के शब्द और उनके अर्थों के बारे में हम जानेंगे। ये हिंदी व्याकरण के अंतर्गत शब्द भंडार के अंदर बच्चों को पढ़ाया जाता है पहली से आठवीं क्लास के बीच में। ग्यारहवीं से बारहवीं के बच्चों को भी इसके बारे में पढ़ाया जाता है। तो चलिए इसके बारे में और अधिक विशेष रूप से इस वीडियो के अंतर्गत हम जानने की कोशिश करते हैं। जो भी लोग हमारे चैनल से जुड़े हैं, वीडियोज़ अच्छी लगती है, वो चैनल को सब्सक्राइब कर वीडियोज़ को लाइक अवश्य किया कीजिए। व्याकरण के अंतर्गत हम आज सीखने वाले हैं समरूपी भिन्नार्थक शब्द। जैसे कि एक शब्द है अनल। अनल का मतलब क्या होता है? आग। और वहीं दूसरा शब्द है अनिल। अनिल का मतलब क्या होता है? वायु। अब अनिल और अनल सुनने में एक जैसे लगते हैं, समरूप के लगते हैं, लेकिन दोनों अलग-अलग हैं। इसी तरह दूसरा शब्द है असमान और आसमान। अब जैसे असमान का मतलब क्या होता है? एक सा ना होना, एक जैसा ना होना। और आकाश का, आसमान का मतलब क्या होता है? आकाश, ठीक है। इसी तरह शब्द है अन्न, अन्न और अन्य, अन्न और अन्य। अब ये सुनने में एक जैसे लगते हैं, लेकिन अन्न का मतलब क्या होता है? अनाज। और अन्य का मतलब दूसरा। इसी तरह शब्द है अपकार और उपकार। अपकार का अर्थ है बुराई, हमें किसी का अपकार नहीं करना चाहिए, ठीक है। उपकार, उपकार का मतलब है भलाई। अब हमें सब पर उपकार करने की कोशिश करनी चाहिए या दूसरों की भलाई करने की कोशिश करनी चाहिए, इसका सिंपल अर्थ है। तो अपकार और उपकार से देखिए कितना अलग हो जाता है, ठीक है। इसी तरह बाहर और बाहर। बाहर का मतलब क्या होता है? शोभा, है ना। और बाहर का मतलब जो अंदर ना हो, जो अंदर की तरफ ना हो, बाहर की ओर हो, ठीक है। इसी तरह तरंग, तरंग का मतलब होता है लहर। और तुरंग, तुरंग किसको कहते हैं? घोड़ा को, ठीक है, जो तेज दौड़े घोड़ा।
इसी तरह शब्द है पानी। पानी, पानी का अर्थ क्या होता है? हाथ। उसी तरह पानी, पानी का क्या अर्थ होता है? जल। इसी तरह समान, समान का मतलब क्या होता है? बराबर। हमें सभी को एक सभी को एक समान मानना चाहिए, है ना। और सामान, सामान का मतलब क्या होता है? कोई भी वस्तु या कोई भी चीज़। इसी तरह शब्द है वदन। वदन का मतलब क्या होता है? मुंह। और बदन, बदन का मतलब क्या होता है? शरीर। एक पुराना गाना है, बदन पे सितारे लपेटे हुए। अब वहाँ क्या है? बदन है, ना के वदन। बात समझ आ रही है? ब और व, ठीक है। बदन का मतलब क्या है? शरीर। इसी तरह कुल, कुल का मतलब क्या होता है? वंश। आप किस कुल से हैं, आप किस वंश से हैं। इसी तरह होता है दूसरा कूल। कूल का मतलब क्या होता है? किनारा। इसी तरह मूल, मूल का मतलब क्या होता है? जड़। मूल रूप से, मूल रूप से आप सीखना क्या चाहते हैं। और व्याकरण क्या है? हिंदी भाषा का मूल है, जड़ है। इसी तरह मूल्य, मूल्य का मतलब कीमत। अब मूल और मूल्य दोनों अलग-अलग हैं। इसी तरह सुर, सुर का क्या अर्थ है? देवता। और सूर, सूर का मतलब क्या होता है? अंधा। अब कई बच्चे कहते हैं सर छोटे ऊ की मात्रा ही तो लगा दी, तो मात्रा लगाने से शब्द का काफ़ी अर्थ बदल जाता है। इसको जानने के लिए व्याकरण सीखना पड़ेगा। अगला शब्द है और और और। और का मतलब क्या होता है? किसी तरफ, किसी एक दिशा में। और का मतलब तथा। और बताओ भाई क्या हालचाल है, ठीक है, तो वो क्या है? और। इसी तरह क्रम, क्रम का मतलब क्या होता है? सिलसिला। जैसे हिंदी व्याकरण की हमारी क्रमागत वीडियो बनती है, क्रमागत मतलब कर्म के हिसाब से, सिलसिले वाइज, है ना। और कर्म, कर्म का मतलब क्या है? काम, ठीक है। कर्म का मतलब काम और क्रम का मतलब सिलसिला। बहुत बच्चों को इन जैसे शब्दों में दिक्कत होती है। इसी तरह है गृह, गृह का मतलब घर, क्या? घर। और ग्रह, ग्रह का मतलब होता है आकाशीय पिंड। जैसे आपने देखा होगा ना, बुध ग्रह, शुक्र ग्रह, है ना, बृहस्पति ग्रह, मंगल ग्रह, तो इस तरह से क्या होता है, वो ग्रह होता है। और गृह का मतलब घर, ये हमने री की मात्रा में और र के रूप में भी समझाया हुआ है। इसी तरह शब्द है अपेक्षा और उपेक्षा। अपेक्षा का मतलब होता है तुलना में, इस चीज़ की तुलना उस चीज़ की तुलना में। जैसे गाय के दूध की तुलना में भैंस का दूध गाढ़ा होता है, समझ गए, मतलब अपेक्षा में। और उपेक्षा का मतलब होता है निरादर, किसी का निरादर करना, उपेक्षा करना। हमें किसी की उपेक्षा नहीं करनी चाहिए, ठीक है, किसी की निरादर नहीं करना चाहिए। कृपण, कृपण का मतलब कंजूस और कृपाण का मतलब तलवार। सरदार लोग कृपाण रखते हैं ना, तो कृपाण होता है तलवार और कृपण कंजूस। बहु, बहु का मतलब अधिक और बहु, बहु का मतलब पुत्र वधु, पुत्र की वधु, ठीक है।
जलज, जलज का मतलब कमल, और जलद, जलद का मतलब क्या होता है? बादल। जलज का अर्थ है कमल, जो कमल का फूल होता है। जलद का अर्थ है बादल, ठीक है। चिर, चिर का मतलब होता है पुराना, ठीक है। और चीर, चीर का मतलब किसे कहते हैं? वस्त्र को। चीर मतलब वस्त्र, चिर मतलब पुराना। आदि, आदि का मतलब क्या होता है? आरंभ या वगैरह। और आदि, आदि का मतलब आदत पड़ जाना, ठीक है। कई लोग सिगरेट पीने के आदी होते हैं, आदि मतलब उनकी आदत होती है, ठीक है। अगला है हंस। हंस क्या होता है? एक पक्षी होता है। और हंस, हंस का मतलब हंसना। हंस एक सुंदर पक्षी होता है और हंस, हमें किसी पर हंसना नहीं चाहिए। इस तरह से इनके वाक्यों का भी निर्माण कर सकते हैं जो लोग रेगुलरली हमारी वीडियोस से देखते हैं। और दिशा, दिशा का मतलब तरफ, और दशा, दशा का मतलब हालत, ठीक है। दिशा मतलब आप किस दिशा की ओर जा रहे हैं, दशा, उसकी दशा बहुत बुरी है। अब यही होता है सुत, सुत का मतलब बेटा, और सूत, सूत का मतलब धागा। इसी तरह अगला शब्द है दिन और दीन। दिन का मतलब क्या होता है? दिवस, और दीन का मतलब गरीब। हमें दीन दुखियों की मदद करनी चाहिए, हमें दिन में पढ़ना चाहिए। तो दिन और दीन दो अलग तरह के शब्द हैं। लक्ष्य, लक्ष्य का मतलब मंजिल, और लक्ष्य, लक्ष्य का मतलब लाख, लक्ष्य का मतलब क्या होता है? लाख। पका, पका का मतलब पका हुआ, पूरी अच्छी तरह से कोई चीज़ पकी हुई। और पक्का, पक्का का मतलब होता है मजबूत। आजकल सभी लोग पक्का मकान बनाते हैं, ठीक है, और सभी लोग पका हुआ भोजन पसंद करते हैं। तो पका और पक्का, ये शब्द ऐसे हैं जो एक तरह से जो बिना पढ़े लिखे लोग होते हैं या कम पढ़े लिखे लोग होते हैं उनको ऐसे लगते हैं कि ये जैसे बहुत एक जैसे सुनने वाले शब्द हैं, एक जैसे हैं, लेकिन इनके अर्थ अलग-अलग होते हैं और अक्सर बच्चे इनमें अशुद्धियाँ भी करते हैं। इसी प्रकार और शब्द हैं बालू। बालू का मतलब क्या होता है? रेत। बालू, रेत जो हमारे घर बनते हैं तो यूज़ करते हैं। और इसी तरह क्या होता है? भालू। भालू का मतलब रीछ, ये एक जानवर है। इसी तरह श्याम, श्याम का मतलब काला, और शाम, शाम का मतलब संध्या। श्याम और शाम दोनों का उच्चारण एक जैसा लगता है। इसी तरह शौक और शोक। शौक का मतलब क्या होता है? चाव से। मैं दाल चावल बड़े शौक से खाता हूँ। और शोक का मतलब दुख, उनके घर में शोक और मातम छाया हुआ है, या शोक का मातम छाया हुआ है, दुख का मातम छाया हुआ है, है ना। इसी तरह शब्द होता है अचार और आचार। ये बहुत जगह मैंने बच्चों को गलत लिखते हुए देखा है। अचार क्या होता है? आम, नींबू आदि का अचार, कई सारी चीज़ों के अचार बनते हैं, वो होता है अचार। और आचार, आचार का मतलब है आचरण, कि आपका आचार कैसा है, उसका आचार विचार अच्छा है। आचार विचार का मतलब उसका आचरण अच्छा है और अच्छी सोच का व्यक्ति है वो।
कपट और कपाट। कपट का मतलब क्या होता है? धोखा। कपाट का मतलब द्वार। यहाँ क्या है? सिर्फ आ की मात्रा का अंतर है। प्रसाद और प्रासाद, ये आ की अंतर है बस, ये प्रसाद है और ये प्रासाद है। अब प्रसाद का मतलब क्या होता है? कृपा या मंदिर का भोग, किसी की कृपा या कोई मंदिर का जो हम भोग लेते हैं आशीर्वाद के रूप में, उसे प्रसाद कहते हैं। और प्रासाद क्या हो जाता है? कोई महल, कोई महल है उसको शुद्ध हिंदी में प्रासाद कहते हैं। इसी तरह हो गया प्रमाण, क्या है? प्रमाण और प्रणाम। प्रमाण का मतलब क्या होता है? सबूत, आपको इस चीज़ का प्रमाण देना पड़ेगा, है ना। और प्रणाम, प्रणाम क्या होता है? नमस्कार। जैसे कई लोग बोलते हैं प्रणाम गुरुजी, तो प्रणाम गुरुजी का मतलब नमस्कार करना, ठीक है। ये एक तरह का आचरण है दूसरों को संबोधन करने का। इसी तरह शब्द है कोश। कोश का मतलब क्या होता है? शब्द भंडार, जहाँ पर शब्दकोश मिलते हैं, शब्दों का कोश, भंडार। और एक होता है कोश। कोश का मतलब क्या होता है? खजाना। ये दो अलग-अलग शब्द हैं और अक्सर लिखते समय हमें लगता है कि कौन सा वाला श आएगा। तो कोश, कोश का मतलब होता है शब्द भंडार और जो षटकोण वाला श होता है उसका मतलब होता है खजाना। दो अलग-अलग चीज़ें हैं। इसी तरह शब्द है नारी। नारी का मतलब स्त्री और नाड़ी, नाड़ी का मतलब नब्ज, इसकी नब्ज कितनी कमज़ोर है या नाड़ी इसकी सही से नहीं चल रही है, तो नाड़ी क्या होता है? नब्ज। और नारी क्या होता है? स्त्री। हमें नारियों का सम्मान करना चाहिए, स्त्रियों का सम्मान करना चाहिए। तो मुझे आशा है ये वीडियो आपको विशेष रूप से पसंद आई होगी। तो इस तरह की और व्याकरण की वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक अवश्य कीजिएगा। मुझे आशा है इस वीडियो के माध्यम से आपने काफ़ी चीज़ें सीखी ही होगी। हिंदी व्याकरण की और वीडियोस देखने के लिए आप हमारी प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हैं। प्लेलिस्ट में हमने व्याकरण की पूरी सीरीज़ बना रखी है।
AMT Classes पर नौ प्लस अलग अलग सीरीज़ है जो आपको हमारी प्लेलिस्ट में मिल जाएगी लाइन वाइज। अगर आप प्लेलिस्ट में जाते हैं तो मात्राओं में अंतर, कहानी, मिशन बुनियाद 2023, 2022, उसके बाद गाइडेंस वीडियो और मात्राओं में अंतर की अलग अलग वीडियोस, उसके बाद लाइन वाइज आपको सारी वीडियोस मिल जाएगी हमारी प्लेलिस्ट में जाके। आसान और कठिन दोनों मात्रा।
शुरू से अंग्रेजी और गणित सीखने के लिए आसान है विद आदित्य चैनल से भी जुड़ सकते हैं।